नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत अभिनंदन अष्टलक्ष्मी के इस एपिसोड में। मानव जीवन में उन्नति के लिए चार प्रकार के पुरुषार्थ बताए गए हैं, जिसमें सबसे पहला धर्म, दूसरा अर्थ अर्थात लक्ष्मी प्राप्ति, तीसरा संतान उत्पन्न करना और चौथा मोक्ष। यह तो सर्वविदित है कि अर्थ के बिना जीवन के किसी भी आयाम को सार्थक रूप देना संभव नहीं है। इसलिए अर्थव्यवस्था के सुदृढ़ीकरण के लिए लक्ष्मी से संबंधित उपासना व्यक्ति के जीवन के लिए आवश्यक है। प्रत्येक मनुष्य, चाहे वो किसी भी समुदाय से संबंधित क्यों नहीं हो, उसे लक्ष्मी की प्राप्ति और उसके महत्व को स्वीकार करना ही पड़ता है। बिना धर्म के धर्म का अस्तित्व आज के युग में संभव नहीं है और यह स्पष्ट है कि धन की महत्ता और आवश्यकता प्राचीन काल से चली आ रही है। इसलिए शास्त्रों में बताया गया है कि व्यक्ति को श्री संपन्न होना चाहिए। जब लक्ष्मी को संपूर्णता से अपने जीवन में समाहित करने की बात आती है तो वहां स्वतः ही अष्टलक्ष्मी की बात आती है और अष्टलक्ष्मी जीवन के लिए कितनी आवश्यक है यह आप इन तथ्यों से समझ सकते हैं। अष्टलक्ष्मी के पूजन, आराधना, उपासना, साधना और कृपा से आठ प्रकार के ऐश्वर्य के मार्ग खुल जाते हैं। वो आठ प्रकार के ऐश्वर्य के मार्ग कौन से हैं? उसमें सबसे पहला है धन लक्ष्मी। लक्ष्मी के इस रूप की कृपा से आर्थिक समस्याओं और अभावों का नाश होकर के धन दौलत से परिपूर्ण कर घर में समृद्धि प्राप्त होती है। धन लक्ष्मी की कृपा से व्यर्थ का व्यय, कर्ज और समस्त आर्थिक परेशानियों से राहत मिल जाती है। अब दूसरे रूप में आती है यश लक्ष्मी। लक्ष्मी के इस रूप की कृपा से मनुष्य को संसार में मान सम्मान, यश, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। यश प्रदान करने वाली यह देवी भक्त को विद्वता और विनम्रता के गुण प्रदान करती है और सांसारिक शत्रुता को समाप्त करती है। आयु लक्ष्मी। लक्ष्मी के इस स्वरूप की कृपा से दीर्घायु और स्वास्थ्य प्राप्त होता है। व्यक्ति भयमुक्त होकर के स्वस्थ, सुंदर, सुदृढ़, रोग रहित जीवन प्राप्त करता है। मां का यह रूप सांसारिक और मानसिक रोगों से मुक्ति देता है। वाहन लक्ष्मी। श्रेष्ठ वाहन अर्थात लग्जरियस वाहन की इच्छा रखने वाले मनुष्य के लिए वाहन लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होना बहुत आवश्यक होता है। वाहन लक्ष्मी की कृपा से वाहन सुख प्राप्त होता है और वाहनों का समुचित उपयोग भी होता है। भौतिक सुख सुविधाओं में आज के युग में वाहन का भी विशेष महत्व है। स्थिर लक्ष्मी। लक्ष्मी के इस स्वरूप की कृपा से घर में स्थिर संपत्ति, जमीन जायदाद, गहने, मकान, धन धान्य भरा पूरा रहता है। स्थायी संपत्तियों का लाभ प्राप्त होता है। इनकी कृपा से घर में किसी प्रकार की कमी नहीं रहती। अब बात करते हैं ग्रह लक्ष्मी की। लक्ष्मी के इस स्वरूप की कृपा से घर की लक्ष्मी अर्थात मन के अनुकूल जीवन साथी की प्राप्ति होती है, जो मन के अनुकूल हो, हमारे विचारों को समझ सके, मित्र, सखा, मंत्री, सलाहकार व जीवन साथी बनकर जीवन में पूर्ण रूप से सहायक सिद्ध हो।
संतान लक्ष्मी, संतान हो और वह सदवृत्ति की हो, यह एक सौभाग्य ही होता है जो जीवन में संतान लक्ष्मी की कृपा से प्राप्त हो सकती है। एक प्रकार से वंश वृद्धि की कामना को पूर्ण करती है यह संतान प्राप्ति। भवन लक्ष्मी, हमारा खुद का घर हो जिसके हम मालिक हों, इसके अलावा घर संबंधी अन्य जो समस्याएं होती है उनका हल भी शीघ्र से शीघ्र ही हो जाता है। घर से संबंधित यह कामना भी लक्ष्मी के इस स्वरूप की जो कृपा है उससे प्राप्त हो जाती है। यदि आप भी लक्ष्मी प्राप्ति का प्रयास तो बहुत करते हैं लेकिन कुछ न कुछ कमी निरंतर अवश्य बनी रहती है, तो आप अष्टलक्ष्मी कवच धारण करके जीवन को संपूर्ण ऐश्वर्यमय बना सकते हैं। उपरोक्त सभी अष्टलक्ष्मी के लाभ प्राप्त करने के लिए आपको अलग-अलग जो कवच है वो प्राप्त करने की, धारण करने की आवश्यकता नहीं है। आप चाहें तो एक साथ ही अष्टलक्ष्मी कवच बना करके प्राप्त कर सकते हैं, उसे धारण कर सकते हैं, आप भी धारण कर सकते हैं, अपने जीवन साथी को भी धारण करा सकते हैं। और जो घर में विवाहित आपकी संतान है, चाहे आपके बेटे और बहू है, चाहे आपकी पुत्री और दामाद है, आप उनको भी धारण करवा सकते हैं ताकि वे भी अपने जीवन में अष्टलक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकें। आपको ये एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। हम समय-समय पर आपके जीवन को अच्छा बनाने के लिए, जीवन को मधुर बनाने के लिए, जीवन को संपूर्ण बनाने के लिए ऐसे ही एपिसोड लेकर के सदा आपके समक्ष आते रहेंगे। तब तक स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने परिवार का और घर के बुजुर्गों का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी, अष्टलक्ष्मी आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।
जीवन में समृद्ध होना, सफल होना मात्र सपना नहीं है, यह उपहार है आपके मेहनत का, संघर्ष का। लेकिन कभी-कभी यह ख्याल आना भी स्वाभाविक है कि मुझे वो सब नहीं मिला जिसका मैं हकदार हूँ। पेट तो आपका बचपन में भी भरता था जब आप कुछ काम नहीं करते थे। जीवन में अचानक आई रुकावटें, बाधाएं, परेशानियां हमारे संतुलन को बिगाड़ देती है। जीवन नीरस, अभावग्रस्त, दीन लगने लगता है। निर्णय शक्ति क्षीण लगने लगती है। जब सभी कहते हैं कि हम भी परमात्मा के अंश हैं, ईश्वर की संतान हैं, तो ये अभाव क्यों? यदि आप भी ईश्वर के संतान हैं तो याचना नहीं, अधिकार है आपका समृद्धिशाली होना। हमारे शास्त्र, वेद पुराण भरे पड़े हैं इस खजाने तक आपको पहुंचाने के लिए। कहा जाता है दीपावली पर्व चातुर्मास में आने वाला पर्व है और भगवान विष्णु जो लक्ष्मी को नियंत्रित करते हैं वे निंद्रा में रहते हैं। इसलिए चतुरा लक्ष्मी को बुद्धि विवेक से कोई वश में कर सकता है तो वे हैं प्रथम पूजन विनायक।
इसीलिए दीपावली पर लक्ष्मी विनायक की पूजा करने की परंपरा है। दीपावली पर्व एक ऐसा प्रकाश पर्व है जो थोड़े से प्रयास, विश्वास व श्रद्धा के साथ माँ लक्ष्मी को आमंत्रित करता है हमें समृद्धिशाली बनाने के लिए। इस लक्ष्मी विनायक कलश में संकलित की गई है 21 प्रकार की विलक्षण सामग्रियों को मंत्र जाप अनुष्ठान प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा। इस कलश के निर्माण करने का उद्देश्य यही है कि आपको धन और बुद्धि दोनों की प्राप्ति हो और पूर्ण हो आपकी समस्त मनोकामनाएं, रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ सहित अक्षय लक्ष्मी का भंडार।